Hello friends, special dish by sarika के चैनल पर आप सबका फिर से एक बार स्वागत है। तो आज मैं बनाने वाली हूँ खट्टी मीठी imali ki chatany. imali ki chatany जो है ना, घर पर आसानी से बना सकते हैं। बहुत ही अच्छी और गाढ़ी बनती है खट्टी मीठी फ्लेवर के साथ। सब, सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसे ज़्यादा बनाकर फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और आप जब भी चाट, दही वड़ा या भेल बनाएंगे ना, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे वीडियोस आपको अच्छे लगते हैं तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए आज की बढ़िया रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। बढ़िया सी खट्टी मीठी चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है 100 ग्राम इमली। इस तरह की इमली आपको मार्केट में इजीली मिल जाती है। इमली में कोई भी बीज नहीं होना चाहिए, वैसे ही इमली हमें चाहिए। इसे भिगोने के लिए थोड़ा सा हम इसमें पानी ऐड करेंगे। क-, करीब 30 से 40 मिनट के लिए भीगने देंगे। इमली जो है हल्की सी नरम हो जाए, सॉफ्ट हो जाए और इमली जो है ना थोड़ा सा फूलना चाहिए, तभी हमारी इमली जो, imali ki chatany जो है ना वो परफेक्ट बनती है। आपको अगर जल्दी है तो आप गर्म पानी में 15 मिनट के लिए भिगो सकते हैं। कम समय में आपकी चटनी रेडी हो जाएगी। इसी तरह से हम खजूर लेंगे और उसमें पानी डालकर उसे भिगोने के लिए छोड़ देंगे। हमें खजूर जो है ना सीडलेस खजूर लेना है। अगर आपके खजूर में सीड्स हैं तो उसे निकाल कर फिर, फिर उसे भिगोना है। खजूर और इमली को करीब 30 से 40 मिनट भिगोने के लिए छोड़ देना है। हमारी इमली जो है ना वो कितनी अच्छी तरह से फूल चुकी है और खजूर भी अच्छी तरह से फूल चुकी है। अब हम क्या करेंगे, नीचे एक बर्तन रखेंगे और ऊपर छन्नी रखकर इमली को छान लेंगे, मतलब उसका स्मूथ पेस्ट जो है ना वो रेडी करेंगे। इस तरह से स्पून की हेल्प से स्मैश करना है, इससे इमली का पेस्ट जो है ना वो नीचे गिर जाएगा। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से, ये देखिए बिल्कुल इस तरह से इसका पेस्ट बनकर रेडी हो जाएगा। सारी इमली को मैंने छान लिया है और मैं, हमारा पेस्ट जो है बिल्कुल रेडी है। तो अब हम क्या करेंगे, खजूर का पेस्ट बनाएंगे। तो खजूर का पेस्ट बनाने के लिए खजूर को हम छान नहीं सकते क्योंकि छानने से उसका पेस्ट नीचे नहीं गिरता, इसलिए हम इसे मिक्सी के जार में डालकर स्मूथ पेस्ट रेडी करेंगे। इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे। इस तरह स्मूथ पेस्ट रेडी करना है। यहाँ मैं एक बाउल ले रही हूँ, इसमें इमली का पेस्ट और खजूर का पेस्ट दोनों को डालकर इस तरह से मिक्स करना है। दोनों को अच्छे से मिक्स करना है। imali ki chatany बनाने के लिए आधा कप गुड़ और आधा कप चीनी मैं यहाँ ले रही हूँ। गैस पर हम एक बर्तन रखेंगे, उसमें इमली और खजूर का पेस्ट ऐड करेंगे। अगर आपके पास खजूर अवेलेबल नहीं है तो सिर्फ इमली का पेस्ट यूज़ कर सकते हैं।
सिर्फ इमली का पेस्ट यूज़ करके आप imali ki chatany बना सकते हैं। इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करके चटनी को थोड़ा सा पतला बनाएंगे। इसमें हम आधा कप गुड़ और आधा कप चीनी ऐड करेंगे और थोड़ा पानी ऐड करके गुड़ और चीनी पिघलने तक पकाएंगे। अच्छा एक उबाल आने के बाद गैस को ऑफ करना है। आप देख सकते हैं गुड़ और चीनी दोनों पिघल चुकी हैं और imali ki chatany में अच्छा उबाल आ imali ki chatany में अच्छा उबाल भी आया है। इसी स्टेज पर हम गैस को ऑफ करेंगे। हमारी चटनी जो है बिल्कुल रेडी है। आप देख सकते हैं कितनी गाढ़ी बनी है और खाने में भी बहुत ही मतलब बहुत ही टेस्टी, खट्टी मीठी टेस्टी imali ki chatany जो है हमारी रेडी है। हमारी खट्टी मीठी imali ki chatany बिल्कुल तैयार है। तो आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो चलिए फ्रेंड्स, बाय बाय, फिर मिलते हैं ऐसे ही नई नई रेसिपीज़ के साथ।